Hello guys, welcome back to Boss Talks, technical analysis course के आज के अपिसोड में हम लोग जानेंगे कि what is support and what is resistance गाइस मैं बताऊंगा कि अगर support break होता है तो क्या होता है, resistance break होता है तो क्या होता है breakout पे हमें कैसे trade करना चाहिए और fake breakout से कैसे बचना चाहिए और last में ये भी बताऊंगा कि जब resistance break होता है तब वो ही level वापिस से support कैसे बन जाता है ये सारे जिसके पीज़े psychology क्या है ये सब जानेंगे हम आज के वीडियो में तो guys जल्दी से चलते हैं मेरे screen पे और ये वीडियो शुरू करते है हेलो गाइस तो आज के एपिसोड में जानेंगे what is support and what is resistance सबसे पहले देखते है कि support क्या है support एक ऐसा price point है या फिर ऐसा एक zone है जो current market price के नीचे है और जो दर्शाता है कि यहाँ पे बहुत अच्छा buying support है ये फिर buying interest है मतलब price जबी भी वहाँ पर आती है तो यहाँ पे buyers active हो जाते है और वहाँ से price को उपर लेकर जाते है यहाँ पर अब देख सकते हो यहाँ एक zone है यहाँ पर price नीचे आया यह price पर और यहाँ से bounce back किया जो इंडिकेट करता है कि यहाँ पर बाइंग इंट्रेस्ट है और वहाँ से प्राइज नीचे जाना बहुत मुश्किल है वहाँ पर बाइंग एक्टिवेट होते हैं है सेकंड चीज ररी सस्टाइस यहां पर 555 के उन पर है यहां पर यहा साट में उस ने ब्रेकाऊट कहरोएप और एकसंट यहां compliance आपट पर लका कराशा दर्रिदा कमाशल करते हैं नैंक favour एक उस पहुँँख़ से red candle आपको बहुत जल्दी frequently देखने मिलेंगे तो इसका और आप उसके examples के साथ उसको और अच्छे से जानबा होगे तो सबसे पहले support and resistance का complete overview ले ले लेते हैं तो पहले जानते है support के बारे में तो यह चार्ट में आप देख सकते हैं कि price यह लेवल से एक बार नीचे आई यहाँ पर आई फिर वापिस से उपर गई एक resistance लेवल पर फिर वापिस से नीचे आई तो प्राइस जहां पर वापिस आके बाइंग support आ रहा है मिल रहा है उसको तो वह होगी हमारा support zone तो यहाँ पर मैंने यह area mark किया है और उसको मैंने support नाम दे दिया है यहाँ पर के साइट देख तो प्राइस एक बार दो बार यहाँ पर ऑल्मोस्ट थोड़ी जान के लिए उतना नजदिक आई थी तिसरी बार चौथी बार वापिस से यहाँ पर आई है तो तीन बार यहाँ से प्राइस रिजेक्ट होगे यहाँ पर मैंने बताए रैड केंडल आ रहे है रैड केंडल आ रहे है वहाँ पर प्राइस पहुचते ही sellers activate हो जा रहे है अपना माल बेच रहे और प्राइस को नीचे लेके आ तो यहाँ पर जब चौथी बार प्राइस यह लेवल पर आई तो बायर बहुत एक्टिव दे तो यह लेवल ब्रेक कर दे अब यहाँ पर रिजन क्या हो सकता है कि मेरे पास एक बार आएगा तो पचास बेच दूँगा दूसरे बार आएगा तो असी बेच दूँगा तीस असे तो रियल तो बन गाए सब्पोर्ट अब देख सकते हो कि नया एक रिजिस्टन्स लेवल बन जाएगा जहां भी प्राइस मुश्किल ही आएगी यहां से ओर जाने के लिए तो आप देख सकते हो कि यहां से इतना उपर जात्तर आएны के लिए's वापी से नीच चिया है यहां से वापिस से प्राइज को उपर जाने के लिए बहुत मुश्किली आ रही है यहां पर अगें बहुत लोग सेलर बैठे हो गए बट अगर आप देखिए कि यह रजिस्टन्स था वो सपोर्ट बन गया इदर यहां से उपर आ गया इदर टच करके वापिस बाउंस बैक किया इदर टच करके वापिस उपर गया और इदर प्राइस इसके नीचे जाए नहीं पा रहा है सो यह होगे हमारा सपोर्ट यह होगे हमारा रेजिस्टंस तो आपको कम्प्लिट ओवर्वियू मिल गया रहेगा और आप यह चीज बहुत खास दियान रखिए सपोर्ट एनरजिस्टंस ना की लेवल और इनर्चेंजिंग लेवल अगर रेजिस्टंस ब्रेक हुआ है तो वो बन गया support, अगर support breakdown हुआ है, तो वो बन जाएगा अभी resistance, यह अपने दिमाग में fit कर दीजे, और अभी मैं आपको बताता हूँ कि अगर जब price में breakout आता है, मतलब price resistance level को break करता है, तो क्या हो सकते हैं, क्या possibilities हैं, तो मैं यहाँ पर 4 possibilities बताऊँगा, आप सबसे पहली possibilities breakout, pullback and continuation, second condition क्या हो सकती है, कि stock में breakout दिया, retest किया, वो ही वापी से, वो ही level पर आया, लेकिन वो resistance अभी support बन केता हूँ, यहाँ पर buyers रहेंगे, तो वहाँ से वापी से bounce back आया, continuation हुई upside rally की, third point हो सकता है, breakout, जैसे आप देख से तो red color में, कि stock ने breakout दिया, वो आपी से retest की पर आया, लेकिन यहाँ पर buyers एक्टिव नहीं थे, sellers उससे जादे एक्टिविटेट, तो यह breakout नहीं हुआ, और यह reversal हो गया, यह fake out हो गया, तो यह situation को हम लोगों कि आपे fake out बोलते हैं, in last and final situation है, stock ने अपने resistance जोन से direct ही reversal दे दिया, breakout आया ही नहीं, तो यह चार possibilities है जबही कोई stock की price resistance level के आसपास पहुचती है तो, मैं अभी आपको यह चारो जिसके एक example बताऊंगा, तो यह है first example हमारा breakout, pullback और continuation का, यह stock ने resistance और support के भीच में भूम रहा था, फिर यहाँ पे this price उसने breakout दिया, तो यहाँ पे breakout देके stock तो उपर गया, बट seller आएंगे ना, कुछ ल पहली दे सकती है, तो यह हुआ हमारा first condition, यह एक अच्छा है, लेकिन हर बार ऐसा मिले, वो जरूरी नहीं है, बट सबसे best condition है, यह वाली, stock ने दिया breakout, यहाँ पे आप देख सकते हो, यह level पे, stock ने breakout दिया, stock की price गई उपर, stock ने retest किया, यहाँ पे वापिस से resistance के पास आय तो अगर यह resistance दा, वो अभी यहाँ पे बन गया है, support, correct, आपने सही guess किया, तो यह support बन गया, यहाँ पे buyers है, और यह support buyers वापिस से उसके price को उपर की दरफ लेगे गए, तो यह हमारा second condition, breakout, retest and continuation, यह सबसे ideal condition है, अगर आपको कोई भी stock breakout हो और वापिस से retest level पे आसपस मिल आपको, तो यह था हमारा second condition, third condition होता है कि breakout हुआ, retest किया, बट वो fail हो गया, और वापिस से price आगए नीचे, तो यह आप देख सकते हैं, यह जो resistance था, यहाँ पे resist हुआ, यहाँ पे उसने breakout दिया, तो breakout देने के बाद price तो उपर गई, लेकिन retest किया stock की price ने, बट retest करके वो वापिस से bounce back ने कर पाई, यहाँ पे buyers कचे पड़े और price को वापिस से नीचे ले के आगे, तो यह हुआ हमारा fail test, तो हमें ध्यान रखना है, यहाँ पे यह चीज में हम लोग को देखना है कि यहाँ पे volume का क्या role है, हम लोग ने last episode में देखा था कि volume analysis कैसे करते हैं, त अब आपको अभी भी कुछ भी doubt हो, तो पहले जाए वो वीडियो पे और वापिस से volume analysis सीख लीजिए, और फिर यहाँ पे देखे, तो आपको यहाँ पे पता चल जागा कि यह fake out है, यहाँ पे हमें trade नहीं करना चाहिए था, fourth and final condition है, कि stock direct reversal हो जाए, यहाँ पे जैसे breakout वाला फाइदा ले सकते है, तो यह थे चार में possible options के breakout के time क्या हो सकता है, stock resistance के पास है तो क्या हो सकता है, बट अभी सबसे पहले हम लोग को जानना है कि जब price resistance break करती है, तो वो ही level support क्यों बन जाता है, तो उसका first and the main reason है कि psychology shift, तो जो भी sellers थे resistance के level के आसपास, अगर एक पर stock की price resistance break कर देती है, तो वहाँ पर sellers के stop loss हो जाएंगे, और वो लोग cover करेंगे, कुछ लोग को लगेगा कि यहाँ पर buying opportunity, तो buying pressure आता है, इसके वज़े से हम लोग बोले कि जब breakout होता है, तब stock fast move करता है, तो यह था main psychology shift, दूसरा है trading behavior, कि सब लोग wait करते है कि मैंने miss कर आप breakout पे लेने के लिए, यह फिर resistance के लेने के लिए, तो मैं breakout होने के बाद घाई से घुसूंगा अंदर, कि मैं थोड़ा miss किया, जादा miss ना करू, तो वहाँ पर और buying pressure आता है, और price वहाँ इसे उपर जाती है, तो मैंने जैसे बताया कि pullback आता है, retest आता है, तो वो होता आता है, और हम बहुत बड़ी rally के participant बन सकते हैं ऐसे, और फोट पॉइंट है, continuation of uptrend, अगर कोई भी resistance break होता है, तो वो bullish signal है, और वो बताता है कि यहाँ पर potential uptrend है, तो यहाँ पर buyer interest बढ़ता है, और इसी वज़ए से stock के price बहुत उपर जाती है, तो यह main reasons है कि stock के resistance है, वो support कैसे बन जाता है, after breaking it, मैंने अब तर के examples में आपको दिखाया है कि support और resistance एक straight line थे, लेकिन ज़रूरी नहीं है, वो हमेशे एक straight line हो, यहाँ पर एक higher highs के वज़ए से trend में भी support हो सकता है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह line मैंने blue line मनाई है, तो stock की price उपर जा रही है, लेकिन एक line को follow करते जा रहे है, उसको नीचे break नहीं कर रही है, तो यह हमारा बन जाता है यहाँ पर support, और जबी भी यह break होती है, यहाँ पर हमें बहुत बड़ा fall मिल सकता है, तो guys अगर आप trend में काम करना चाहते हो, तो यह trend line या फिर ऐसे support और resistance को डूने, जो long trend को continue करत होते हो, और फिर जबी भी वो trend reversal हो या break हो, तो आपको एक लाओ बहुत अच्छे trade मिल सकते है, यह example था support of uptrend, मैं के दूसरा example दिखाता हो, यह है भेल का example, यहाँ पे stock में बहुत अच्छा uptrend था, यह line को support देते देते, stock के price उपर भी हुई, लेकिन जबी यह support break हुआ, तो यहाँ पे एक बार retest किया उसने और वापी से downfall आया, तो यह ही चीज है, मैंने बताया कि retest आपको हमेशा बहुत बड़ी entry लेनी है, आप double quantity से भी काम कर सकते हो जब वो price retest level के असपस है, और फिर आप देख सकते हो कि यह downtrend में था, तो यह जो second blue line है वो उसका resistance बन ग और यहाँ पे downtrend के resistance break होते हैं, तो वो again trend reversal बताते हैं, यहाँ से market को उपर लेके जा सकते हैं, तो यह थे हमारे resistance and support in a downtrend and uptrend, so guys अभी तक मैंने आपको सब चीज़ बताये, support and resistance के बारे में, अगर इसमें आपको कुछ भी doubt हो, या कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आई हो, या इसके उपर और detail में कोई concept समझना हो, तो comment में मुझे बताये, जरूर से मैं इसका अलग से video बनाऊगा, and guys हमारा next topic है gap analysis, तो guys अगर अब तक आपने ये video like नहीं किया, या channel को subscribe नहीं किया, तो पहले उसको कर दीजे, क्योंकि हमारा next video आएगा और आपको सबसे पहले notification मि about gap analysis, so guys thank you so much for watching it and see you in the next video, bye.